जुलाई महीने में पहुँच गए हैं हम 2023 के, और 2024 के पहले ही छमाही में भारत की लोकसभा का चुनाव होना है। उसके पहले उत्तर और मध्य भारत के हिंदी इलाके के प्रदेशों के अलावा साउथ में भी एक चुनाव होना है, तेलंगाना में। ये जो चुनाव हैं सत्ताधारी दल के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और मुझे लगता है कि सत्ताधारी दल को सबसे ज्यादा जरूरत है ऐसे मुद्दों की जो चुनाव जिता सकें। जनता को फायदा हो उन मुद्दों से या नहीं, देश को फायदा हो या ना हो, लोकसभा के सदस्यों को फायदा हो या ना हो, लेकिन सत्ताधारी दल उसे संचालन करने वाले लोगों को फायदा होना चाहिए कि कैसे चुनाव जीता जाए। चौतरफा विफलताओं से घिरी मोदी सरकार के लिए क्या इस बार UCC यानी समान नागरिक संहिता है 2024 के चुनाव का सबसे बड़ा पोलराइजिंग एजेंडा? दोस्तों, तीन घटनाक्रम मैं गिनाना चाहूँगा। प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका से लौटने के कुछ ही समय बाद 28 जून को भोपाल में एक भाषण दिया। मेरा बूथ सबसे मजबूत, ये कार्यक्रम का नाम था, यानी सीधा चुनाव की तैयारी का कार्यक्रम था। उसमें उन्होंने कहा कि दोहरी व्यवस्था से कैसे चलेगा देश, एक घर दो कानून कैसे चलेगा, एक ही परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून और दूसरे के लिए दूसरा कानून, ये कैसे चलेगा घर। मोदी जी से अब कौन पूछेगा, वो देश के सर्वोच्च नेता हैं, प्रधानमंत्री हैं, कि भाई ये एक फ्लैट में रहने वाला ये परिवार नहीं है देश, ये 140 करोड़ लोगों का है, हजारों जातियाँ हैं, दर्जनों धर्म संप्रदाय हैं, सबके लिए एक ही कानून, एक ही कस्टम क्यों चाहते हैं? सबकी अपनी अपनी सोच हो सकती है, सबके रहन सहन के तौर तरीके अलग हो सकते हैं, सबके खान पान के तरीके अलग हो सकते हैं। आप ट्राइबल बेल्ट में चले जाइए, वो तो मुस्लिम नहीं है, वो और कुछ नहीं है, उनके अपने अपने तरीके हैं। तो आपकी हिंदी भी बनारस वालों की हिंदी से भी अलग है। दो प्रधानमंत्री जी, आप जब हिंदी में कहते हैं अमृतकाल, तो वो कहते हैं अमृतकाल। अब देखिए, भाषा भी अलग हो गई, भाव भी अलग हो गया, लेकिन अर्थ एक ही है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो बात ये कही, मुझे लगता है कि वो भारत के संविधान में इसके लिए जो कानून है धार्मिक स्वतंत्रता का कानून, उसको नजरअंदाज कर रहे हैं। वो समान नागरिक संहिता से ज़्यादा बड़ा और बाध्यकारी है दोस्तों, क्योंकि वो फंडामेंटल राइट्स के तहत आता है धार्मिक आज़ादी का कानून, जो उसका अनुच्छेद है। जबकि समान नागरिक संहिता जिसको ये सरकार लागू करने पर आमादा है, वो संविधान के नीति निर्देशक सिद्धांत के तहत, यानी directive principle of state policy के तहत आता है। और फंडामेंटल राइट्स में दोस्तों अनुच्छेद संविधान का जो है 25 से 30 के बीच में धार्मिक आज़ादी के लिए प्रावधान दिए गए हैं और भी उसमें बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन की गई हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत में अनुच्छेद 44 है, 44। ये नागरिक संहिता का जो मसला है, समान नागरिक संहिता का, उसमें सिर्फ़ एक लाइन का है, सिर्फ़ एक लाइन का है। वो क्या कहता है आप सुन लीजिए। राज्य, ध्यान से सुनिएगा, राज्य भारत के समस्त क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने का प्रयास करेगा। फिर से मैं बोलता हूँ कि वो स्टेट जो है, यानी government of India, Indian state, वह भारत के समस्त क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने का प्रयास करेगा। बस यही एक लाइन है दोस्तों। बहुत सारे लोग इस देश के ऐसे हैं जो ये जानते नहीं। भारतीय जनता पार्टी के नेता, आरएसएस के नेता, विश्व हिंदू परिषद वाले और तो और बजरंग दल वाले भी ये जो बोल रहे हैं कि नागरिक के लिए अलग-अलग कानून क्यों होगा, एक ही कानून होना चाहिए, UCC होना चाहिए, समान नागरिक संहिता होना चाहिए। तो जनता सुनती है तो समझती है कि ये तो बड़ा सही कह रहे हैं। फिर वो बोलते हैं ये संविधान में भी है, लेकिन वो आम आदमी को ये नहीं मालूम कि संविधान में ये कहाँ है। ये फंडामेंटल राइट नहीं है, ये नीति निर्देशक सिद्धांत है, सजेस्टिव है और उसका लाने का प्रयास है। यानी कहा जाएगा कि प्राप्त करने का प्रयास करेगा स्टेट। इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहुत सारी बातें कही गई हैं, बहुत सारी। मैं क्रमशः दोस्तों आपको कुछ बातें जरूर आज बताऊँगा। तो मोदी जी कह रहे हैं कि ये नहीं हुआ तो देश कैसे चलेगा। मेरा ये कहना है कि देश तो सन सैंतालीस से चल रहा है और वैसे आप और आपके भक्त मानते हैं कि देश 2014 से चल रहा है।
अब आपने उसमें भी संशोधन कर डाला है कि देश अभी नहीं चल रहा है, यानी चौवालीस जब लागू होगा, संहिता जब लागू होगी तभी देश चलेगा। सर जी, हमारे संविधान के प्रियम्बुल में तो प्रतिष्ठा और अवसर की समानता भी है। याद रखिएगा, प्रियम्बुल में है कि अवसर और प्रतिष्ठा की समानता रहेगी। और क्या है दोस्तों हमारे प्रियम्बुल में? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता होगी। फिर क्या है प्रियम्बुल में? बंधुता होगी। और ऐसे न जाने कितनी सुंदर सुंदर बातें लिखी गई हैं हमारे प्रियम्बुल में। उन्हें नौ साल में मोदी जी की सरकार ने ठीक से लागू करने की जगह जो थोड़े बहु थोड़े बहुत लागू थे उन्हें भी बर्बाद कर दिया, उनको भी डिस्ट्रॉय कर दिया। धार्मिक स्वतंत्रता की जगह अपने यहाँ धर्म के आधार पर अब तो क्या-क्या हो रहा है, यहाँ तक कि शत्रुता की बात छोड़ दीजिए, लिंचिंग तक हो जा रही है। खान पान पर पाबंदी आ गई। अभी हम लोगों ने देखा कि एक त्योहार आया था, उसमें पता चला कि कई जगहें ऐसी हैं जहां पर कुछ दुकानें बंद करा दी गईं ताकि एक खास तरह का खाद्य पदार्थ लोग न ग्रहण कर सकें, न पा सकें। तो दोस्तों, उसी नीति निर्देशक सिद्धांत में जिसमें आर्टिकल 44 है, अनुच्छेद 44 है, उसमें उनतालीस बी भी है, तैंतालीस वन ए भी है और बी भी है, इक्यावन एच भी है। उन्हें लागू करने की बात तो कभी सोचा नहीं सरकार ने, और मौजूदा सरकार ने भी नहीं सोचा। तो सिर्फ 44 के बारे में क्यों सोच लिया? मैं दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा क्यों है कि किसी और आर्टिकल के बारे में नहीं सोचा गया डायरेक्टिव प्रिंसिपल का, जो बहुत जरूरी है, जिनका मैंने अभी जिक्र किया। ये 44 पर ही क्यों सोचा जा रहा है? क्यों? क्योंकि आरएसएस जनसंघ जमाने से ही इसका नारा लगा रहे हैं ये लोग जो अभी सत्ता में हैं। और दोस्तों, कई बार हाल के वर्षों में भी प्रयास हुआ है कि इसको सामने लाया जाए, इस पर पूरे देश को पोलराइज किया जाए। राज्यसभा में एक सदस्य ने BJP के एक निजी विधेयक भी पेश किया था जो पारित नहीं हुआ, पर उसे लेकर कैबिनेट के एक मंत्री पीयूष गोयल ने फरमाया था कि जो चीज संविधान में है उस पर किसी को क्यों आपत्ति हो सकती है। उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर का नाम लिया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में और यह कहा कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन अंबेडकर साहब ने इसको पारित कराया था। हां जी, पारित तो कराया था, लेकिन पारित तो 370 को भी कराया था, आर्टिकल 370 कश्मीर का। लेकिन उसको आपके नेता, और केवल अंबेडकर साहब ने नहीं, आपके नेता जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भी आर्टिकल 370 के पक्ष में वोट किया था, उन्होंने भी पारित कराया था, पर आपने तो उसे खत्म कर दिया, खत्म कर दिया ना 2019 के अगस्त महीने में। तो अब आप बताइए कि अंबेडकर ने जो कहा था वो उस पर आप इतना जोर दे रहे हैं, लेकिन अंबेडकर ने जो एक आर्टिकल पारित कराया था उस पर आप जोर ही नहीं दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं पीयूष गोयल और भारतीय जनता पार्टी के अन्य नेताओं को भी ये बताना चाहता हूं और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट के जरिए बताना चाहता हूं कि डॉक्टर अंबेडकर ने इनफैक्ट कहा क्या था। 23 नवंबर 1948 को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जो बात कही थी वो क्या है? वो इस प्रकार है। It doesn't say that after the code is framed, code means नागरिक संहिता का code, is framed, the state shall enforce it upon all citizens merely because they are citizen. दूसरा जो कोट उनका है बहुत important, it is perfectly possible that the future parliament may in the beginning make a provision that the code shall apply only to those who declare that they are prepared to prepared to be bound by it. इसका यह मतलब होता है कि बाबा साहब ये कह रहे हैं कि कोड को अगर फ्रेम किया जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये लागू हो जाएगा या लागू कर दिया जाएगा। उनका कहना था कि ये तभी अप्लाई होगा जब जिन लोगों पर अप्लाई किया जाना है वो स्वयं भी स्वीकार करें इसको। ये संक्षेप में ये बात बाबा साहब की सामने आती है। और डॉक्टर अंबेडकर ने दोस्तों दो सिम-, दो दिसंबर 1948 को जो कहा था वो ये बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि हमारा कहना है कि स्टेट के पास सुधार के अधिकार जरूर होने चाहिए, but there is no obligation upon the state to do away with personal laws. Ambedkar साहब ने तो ये भी कहा एक कॉन्टेक्स्ट में, एक टिप्पणी करते हुए बहस का, कि कोई पागल सरकार ही संसद के दोनों सदनों में कानून बनाकर UCC को नागरिकों पर जबरन ला देगी, जबरन ला देगी। इस प्रारूप से संविधान के निर्माताओं का ये कतई लक्ष्य नहीं था। यानी इस प्रावधान 44 से संविधान के निर्माताओं का इसका मतलब कि ऐसा कोई लक्ष्य नहीं था। जो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जो टिप्पणियां मैंने पढ़कर सुनाई, उनके बयान के टुकड़े मैंने जो सुनाए, उसमें ये बात बिल्कुल दर्ज है।
मतलब साफ है कि कानून राज्य बना सकता है, पर इसका प्रयोग भावी सरकारें वॉलंटरी आधार पर ही कर पाएंगी या करना चाहिए। लोगों को धार्मिक आजादी है, इसके चलते समान नागरिक संहिता को वॉलंटरी करना होगा, वॉलंटरी। लगभग यही बातें 21वें लॉ कमीशन ने कुछ ही समय पहले दोस्तों ये कहा था। और लॉ कमीशन का यानी 21वां लॉ कमीशन, उन्होंने कहा था कि न तो आज की तारीख में ये जरूरी है 44 यानी UCC को लागू करना और न तो वांछनीय है। लेकिन जब से 22वें लॉ कमीशन का गठन हुआ, कोई अन्य विचार के लोग आ गए और उन्होंने आनन फानन में इस पर लोगों के विचार मांग लिए, मानो सरकार लागू करने की पूरी तैयारी कर चुकी है। कानून मामले की विधि, कानून और अन्य कई विभागों के मामलों की जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है, उसने भी अब 3 जुलाई को बैठक बुला दी है, 2 दिन के बाद। तो अब कुल मिलाकर सीक्वेंस आप जोड़िए, क्रम जोड़िए, मोदी जी का भाषण, BJP, आरएसएस, बजरंग दल के नेताओं का पूरे देश में जो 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 अभियान चल रहा है, इसके अलावा लॉ कमीशन को का ये कहना कि भाई एक महीने के अंदर सब लोग अपनी रिपोर्ट दे दें, अपनी अपने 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 कमेंट दे दें, उन्होंने उन्होंने डिक्लेयर किया है। इसके अलावा 3 जुलाई को पार्लियामेंट्री कमेटी की बैठक, ये सारे के सारे जो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े और सरकार से जुड़े लोग हैं, वो निश्चित रूप से समान नागरिक संहिता को पार्लियामेंट के जरिए लोकसभा में अपने प्रचंड बहुमत के बल पर उसको एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। उस पर नियम बना करके, जैसे उत्तराखंड में बना है वैसे ही वो पूरे देश पर लागू करना चाहते हैं। लेकिन उनको ये नहीं कहना चाहिए कि ये संविधान कहता है, उनको ये नहीं कहना चाहिए कि ये संविधान का आदेश है, क्योंकि मैंने आपको पढ़कर सुनाया दोस्तों कि संविधान की भावना इसको लेकर थी क्या। संविधान में बैठकर जो ड्राफ्ट कर रहे थे लोग, संविधान के जो निर्माता थे, उनका क्या मतलब था समान नागरिक संहिता संहिता के जरिए। और दोस्तों बिल्कुल आखिर में इस विषय पर कि मैंने ये सुना है कि 5 अगस्त 2023 का कोई रिश्ता है समान नागरिक संहिता से। क्यों? 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 को खत्म किया गया था, आपको याद होगा। और दोस्तों 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में राम मंदिर का शिलान्यास हुआ था। अब कहा यह जा रहा है, BJP सर्किल से यह खबर मिल रही है कि 5 अगस्त 2023 को ही, यानी ठीक 3 साल के बाद अयोध्या के ये जो समान नागरिक संहिता है, इसका भी कानून पार्लियामेंट में पास कर दिया जाएगा। इतनी हड़बड़ी है, इतनी हड़बड़ी है कि ये तीनों जो आरएसएस को मनपसंद जो कानून या प्रावधान जो वो चाहता रहा है हमेशा से, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, अब 2025 भी आ रहा है, आरएसएस के 100 साल आ रहे हैं, पूरे हो रहे हैं, तो मौजूदा सरकार चाहती है कि 2024 के चुनाव से पहले ये तीनों चीजें पूरी कर दी जाएं, जिससे कि एक संघी, संघी हिंदू राष्ट्र, हिंदुत्ववादी राष्ट्र बनाने में आसानी हो जाए। और दोस्तों, एक बात और मैं बताकर अपनी बात इस मुद्दे पर खत्म करूंगा कि दरअसल ये जो मसला है नागरिक संहिता का, ये सुधार से जुड़ा मसला है। कम्युनिटीज को लिए बगैर, समाज को लिए बगैर इसे एग्जीक्यूट करना असंभव है। ये सिर्फ मुसल, मुसलमानों का मसला नहीं है, ये सिर्फ क्रिश्चियंस का मसला नहीं है, ये हिंदुओं का भी मसला है। ये ट्राइबल्स का सबसे ज्यादा है। भारत में जो ट्राइबल आबादी है वहां भी इस, इसको लेकर तमाम तरह की मुश्किलें और जटिलताएं पैदा होंगी। तो ये समाज के अंदर से ये निकलने वाली चीज है। और अपने देश में आज़ादी के बाद, संविधान लागू होने के बाद अनेक ऐसे कानून इनेक्ट किए गए हैं, बनाए गए हैं, जिन्होंने पर्सनल लॉ जो हैं या इस तरह के जो सामाजिक सामुदायिक जो रीति रिवाज हैं उनमें काफी संशोधन ऑलरेडी किया जा चुका है। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं कुछ कानूनों का यहां पर उल्लेख करना चाहूंगा। अपने देश में जैसे स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 है, डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट 1961 है, फॉरेन मैरिज एक्ट 1969 है, मेंटेनेंस प्रोसीजर लॉ ये है जो कि क्रिमिनल प्रोसीजर एक्ट कोड 1973 के तहत आता है, protection of women from domestic violence है 2005, prohibition of child marriage act है 2006। ऐसे अनेक कानून हैं जो धार्मिक पूर्वाग्रह या अन्य जो आग्रह पूर्वाग्रह हैं उनके, उनको काफी कम करते हैं, कस्टम्स जो हैं, परंपराएं जो हैं उनमें हस्तक्षेप करते हैं और अनेक लोगों ने, अनेक लोगों ने, अनेक समुदायों ने इन कानूनों के मुतल्लिक अपने यहाँ संशोधन भी किए हैं और रिफॉर्म्स जो हुए हैं वो एग्जीक्यूट भी किए जा रहे हैं। तरीका ये था समान नागरिक संहिता का मैक्सिमम अचीव करने का, पोलराइज करने का, समाज को टकराव, टकराव समाज में पैदा करना और लोगों में बेचैनी पैदा करना, मैं नहीं समझता कि किसी भी शासन प्रशासन के लिए ये उचित है। इसलिए मेरा ये मानना है कि सिर्फ और सिर्फ 2024 के चुनाव के लिए और उसके पहले विधानसभा के चुनाव के लिए ये सारा का सारा खेल चल रहा है।